जैशी कृष्ण दोस्तों पियसना फैमली में आपका स्वागत है दोस्तों वाल का दिन गणेजी का माना जाता है भगवान शंकर के प्रिये पुत्र गणपती जी का माना जाता है अगर गणेजी को आप प्रसंद करते हैं तो येकीन मानिया आपकी जो भी मनो कामना है वो शी कर सकते हैं अगर आप एक काम करें तो निश्चिती आपकी जो भी मनो कामना है चाहे वो संतान की है धन की है नोकरी की है विवाग की है अवश्य पूरी होती है दोस्तों उसकी जानकरी देरें से पहले अगर अभी तक आपने प्यासरा फैमली चैनल को सबस्क्राइब नहीं कि शुबलाव इनके पुत्र है और विद्या के दाता है बुद्धी के दाता है विग्न हरता है दोस्तों ऐसी कोई मनो कामना नहीं है जो आप गणे जी को प्रसन करके पूरी ना कर सके दोस्तों गणे जी को प्रसन करना भी बहुत सरल है ये बिलकुल बहुत ही शीग्र आपक इस दिन आप सिनान करके स्वच वस्तर धारन करें और इस दिन आप चाहे तो घर में भी पूजा कर सकते हैं अगर आपके घर में गणेजी की प्रतीमा है फोटो है तो आप उसको मतलब चोकी पर स्थापित करके उनका पूजन कर सकते हैं नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जह गणेजी को बहुत ही प्रिये है तो आपको उनको सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए सिंदूर लगाने के बाद आपको अपने मस्तक पर भी सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए इससे गणेजी की किरपा प्राप्त होती है साथ ही दोस्तों भगवान गणेजी को और भगव के बात तीन बार गणेंजी को आपको चावल अर्पित करने हैं। इस तरह से गणेंजी का पूजन करें। साथ ही देखेकंगर्णी को सबसे सरल तरीका यह भी है कि आप गिनकर आपको गणेंजी को देखें गिनकर जो चाहिए पान का भोग लगा सकते हैं चाहे तो आप केले का भोगलासके हैं आप पांच केले का भोग अवश्य लगाएं क्योंकि देखे केला जो होता है देविक फल माला जाता है और गणेजी को सबसे अधिक प्रिये भी है और उनका प्रिये जो मोदक है अगर आप मोदक ला सके तो मोदक का भी भोग लगा सकते हैं नहीं तो आप केले का भोग लगा सकते हैं कहने का आर्थ है दोस्तों इन में से आप किसी भी वस्तू का भोग लगा सकते हैं साथ ही दोस्तों अगर आप पान के पत्ते पर अगर पान का पत्ता ना हो तो आप पीपल का भी पत्ता ले सकते हैं उस पर थोड़ा सा गुड रखकर और हरा धनिया अगर हरा धनिया रखकर अगर आप गणेंजी को अरपित करते हैं तो आपके जीवन की जो भी परेशानी है जिस भी कारे में आपके रुकावट आ रही है वह अवश्य ही दूर होती है दोस्तों वैसे तो बताया गया है कि साथ बुद्बार अगर लगातार आगर आप यह एक काम करते हैं तो जो धनिया होता है जो सुखा धनिया आप मसाले में यूज भी करते होंगे तो वो थोड़ा सा आपको गणेंजी को अवश्य इस दिन अरपित करना है देखना आपको जो भी आपकी मनो कामना है वो अवश्य पूरी होगी साथ ही दोस्तों देखे अगर आप संतान की पारवती प्रियन अंदनाय नमा किसी भी मंत्र का जाप अवश्य करेंगे तो शीग रही आपकी मनो कामना पूरी होगी साथ ही दोस्तों इस दिन भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें उनका मतलब शिवलिंग पर जल अवश्य अरपित करें और माता पारवती का भी पारवती का गणेजी का पूजन करते हैं उनको ये वस्तू अरपित करते हैं दोस्तों सभी लोगों को पता है कि मतलब गणेजी को ये चीज़े पसंद है लेकिन अरपित करने के भी बहुत से नियम होते हैं तो आप जब भी गणेजी को चावल अरपित करें तो जरूर भी 1921 ऐसे मतलब संख्या में ही अर्पित करनी चाहिए और कभी विलबे उनके चर्णों में नहीं अर्पित करना चाहिए तो आप उनके हाथ पर रख सकते हैं या मस्तक पर अर्पित करें तो इस तरह से अगर आप अर्पित करते हैं तो गणेजी बहुत ही शी TP आपसे प्रसंद होते हैं और आपकी मनों कामना अवश्य पूरी होगी दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में ओम गड़े शाय नमा अवश्य लेखें आप सभी को जैशी कुषिए